हज को लेकर सऊदी अरब से हुआ समझौता, भारत को मिला बड़ा तोहफा, इस साल एक लाख पिछहत्तर हजार इतने लाख लोग कर सकेंगे यात्रा जेद्दा। भारत और सऊदी अरब के बीच इस साल होने वाली हज यात्रा को लेकर एक बड़ा समझौता हुआ है। इसके तहत भारत से वर्ष 2024 में एक लाख पिछहत्तर हजार से अधिक लोग हज पर जा सकेंगे। अल्पसंख्यक कार्य मंत्री स्मृति ईरानी ने विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन के साथ जेद्दा में सऊदी हज और उमरा मंत्री डॉ तौफीक बिन फौजान के साथ द्विपक्षीय हज समझौते 2024 पर हस्ताक्षर किए। एक आधिकारिक बयान के अनुसार हज 2024 के लिए भारत से कुल एक लाख पिछहत्तर हजार श्रद्धालुओं का कोटा निर्धारित किया गया है, जिसमें हज समिति के माध्यम से श्रद्धालुओं के लिए एक लाख चालीस हजार बीस सीटें आरक्षित की गई हैं, जबकि पैंतीस हजार पांच हाजी निजी ऑपरेटरों के जरिए हज के लिए आ सकेंगे। हज यात्रा समझौते के लिए स्मृति ईरानी गई थीं। जेद्दा स्मृति ईरानी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट के माध्यम से यह जानकारी दी। वह हज सम्मेलन में भाग लेने और भारत तथा सऊदी अरब के बीच हज समझौते 2024 पर हस्ताक्षर करने के लिए दो दिवसीय यात्रा पर रविवार को जेद्दा पहुंची थीं। इस दौरान राजदूत डॉ सुहेल खान, महावाणिज्य दूत मोहम्मद शाहिद और सऊदी अरब के हज तथा उमरा मंत्रालय के अधिकारियों ने जेद्दा हवाई अड्डे पर ईरानी की अगवानी की। जेद्दा में भारत के महावाणिज्य दूतावास ने एक्स पर कहा, अल्पसंख्यक मामलों की मंत्री स्मृति ईरानी हज सम्मेलन में भाग लेने और द्विपक्षीय हज समझौते पर हस्ताक्षर करने के लिए जेद्दा पहुंच गई हैं। इसने एक बयान में कहा कि ईरानी सऊदी अरब के हज और उमरा मामलों के मंत्री तौफीक बिन फौजान अल राबिया के साथ एक द्विपक्षीय बैठक भी करेंगी और आगामी हज यात्रा से जुड़े परस्पर हित के मुद्दों पर चर्चा करेंगी। वह सोमवार को जेद्दा में हज और उमरा सम्मेलन के तीसरे संस्करण के उद्घाटन समारोह में भी भाग लेंगी, जिसका आयोजन सऊदी अरब का हज और उमरा मामलों का मंत्रालय कर रहा है। आप देख रहे हैं Gulbarga Ki Awaaz News चैनल, सबसे तेज और सबसे आगे।